आप सभी को मेरी तरफ से राधे राधे दोस्तों। तो सुबह की चाय के साथ मैंने अपनी नींद उड़ाई, क्योंकि उसके बगैर तो मेरी नींद खुलती ही नहीं है दोस्तों। फिर मौसम अच्छा खासा बारिश वाला हो रहा था एक दो दिन से, तो सब्जी लाने का तो मौका नहीं मिल रहा था, बहुत ही ज़्यादा आलस आ रहा था। तो अब मैं सोच रही थी क्या बनाऊं क्या बनाऊं, तभी मुझ भुलक्कड़ को याद आया कि भाई रात में तो मैंने स्प्राउट्स पहले से ही भिगा के रख दिए हैं। तो मैं चली किचन की तरफ। फिर उसके बाद मैंने प्याज लिया, उसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया दोस्तों। फिर मैंने कुकर लिया, उसमें चार पाँच चम्मच तेल के डाले और राई जीरा तड़का लिया। साथ में मैंने कड़ी पत्ते भी इसमें ऐड किए और छोटी छोटी लहसुन की कलियां पाँच दस मैंने इसमें मिक्स कर दी थी दोस्तों। और इसमें मैं थोड़ा सा सीक्रेट मसाला भी डालती हूँ। तो यहाँ मैं बना रही हूँ मुंबई के झंझनाट तमतमाट से मिसल पाव, जो आप संडे स्पेशल भी बना सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में भी देंगे तो उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। तो ये देखिए मैंने प्याज डाल दिया और इसे धीमी आंच पर ब्राउन होने तक के लिए भून लेना है हमें। और उसी के साथ अब मैं मसाला दूसरा तैयार कर रही हूँ। इसके लिए मैंने रफली चॉप किए हैं टमाटर और साथ में मैं यहाँ पे लहसुन की कलियाँ भी आठ दस ले रही हूँ। अब मिक्सर जार में मैंने हरी मिर्च डाली है, उसी के साथ लहसुन और थोड़ा सा दालिया ऐड किया एक चम्मच के करीब, और थोड़े से मैंने नारियल ऐड किए हैं और एक इंच का टुकड़ा डाला है मैंने अदरक का, और इसे पेस्ट बनाकर पीस लिया है टमाटर के साथ। अब इसे भी मैं प्याज जो हमारे भुन गए हैं उसमें ऐड कर दूंगी और इसे अच्छी तरीके से भुनना है जब तक हमारे जो मसाले हैं ये वो तेल ना छोड़े। उसी के साथ मैंने यहाँ पे एक डेढ़ चम्मच गरम मसाला डाला है, फिर किचन किंग का मसाला भी एक चम्मच ऐड किया है दोस्तों। और ये रहे मेरे स्प्राउट्स, देखिए जो मैंने इसमें भिगा के पहले से रखे हुए थे, इसमें मैंने मूंग रखे हैं और थोड़े से काले चने और थोड़ा सा मैंने इसमें काबुली चना भी डाला है। इन सबको एक बार अच्छे से धो लिया है और मैंने इसे मसालों के साथ डालकर मैंने अच्छी तरीके से एक दो मिनट मिक्स कर लिया दोस्तों। और अब मैंने यहाँ पे डाला है पानी, जो करीब चार से पाँच ग्लास मैंने ऐड किया है। और उसी के साथ मैंने इसमें डाला था नमक, मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाला। और सबसे बड़ी चीज़ जो डालना मैं एक बार फिर से भूल गई थी वो है मिर्च पाउडर। तो एक चम्मच मिर्च पाउडर मैंने फिर से इसमें ऐड करी। यही सोच रही थी कि क्या बात है, आज बार बार कुछ ना कुछ भूले जा रही हूँ मैं। ठीक है कोई बात नहीं, वो भी मैंने डाल दिया। और उसके साथ ही मैंने कुकर बंद करके एक सीटी लगाने के लिए इसे रख लिया। तो चलिए अब मिसल पाव के लिए थाली भी तैयार कर लेते हैं। तो प्याज टमाटर मैंने रख लिए, थोड़े से मिक्सचर भी रख लिए हैं और पाव जो इसमें तो बहुत अच्छे लगते हैं दोस्तों। और ये देखिए हमारा झंझनाट सा मिसल पाव बन के तैयार हो गया है, वह भी मैं इसमें रख रही हूँ गर्मा गर्म से। और मीठे में मेरे पास अभी रखे हुए थे मोदक, क्योंकि गणपति बाप्पा के के पूजा के लिए हमने लेकर आए थे, वो भी मैंने रख दिए हैं दोस्तों। और ये मैं तैयार कर रही हूँ, देखिए इस तरीके से बना के इसे खाते हैं। I hope आपको ये रेसिपी और मेरा छोटा सा मिनी ब्लॉग अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।